है वाट्सअप एवरीबड़ी आज हम आजुक है वन प्लस सेवेंटी की अन्बॉक्सिंग के साथ तो यार पूरी वीडियो देखना तो सबसे पहले शुरू करते हैं बॉक्स से तो यार बॉक्स काफी अलग है इसका बराई अच्छा है तो यार हमें यहां मिल जाता है Dolby Atmos Snapdragon 855 Plus बॉक्स में आपको एक चार्जर एक फोन एक USB केबल एक 30 वाट का चार्जर प्रोटेक्टिव केस और बहुत सारे गाइड्स मिलते हैं यार एक चीज़ देखो manufactured by OPPO seriously डूड तो यार बॉक्स बढ़ाई अच्छा है अंदर की कंटेंट्स भी बहुत अच्छी होगी तो यार चलो अब इसको खोला जाए तो यार सबसे पहले खोल के हम सारे कंटेंट्स अलग अलग कर देते हैं तो सबसे सामने हमें OnePlus का एक बक्सा टाइप मिलता है जो अलग रहेगा फिर हमें मिल जाता है डिवाइस डिवाइस को मैंने पहले ही बूट अप कर दिया था क्योंकि मुझे देखना था सही है की नहीं फिर उसके बाद हम आ जाते हैं यहां तो यहां हमें अंदर एक केस मिलता है भाई बहुत ही हार्ड केस है मेरा उंगली तूट गया इस पर खोलने में से फिर उसके बाद हमें मिल जाता है एक SIM Ejector Tray फिर उसके बाद हमें मिलता है एक USB Type-C केबल जो रेड और वाइट रंग में है जो OnePlus का कलर है जो बहुत अच्छा लगा मुझे अब फाइनली यहां का Showman the 30 watt wrap charger पाई क्या ही charger है तीस मिनट में नियरली आपको 20 से 100 हो जाता है बहुत ही मस्चीज है तो यार अब इन सारी चीजों को अलग डग देते हैं और अब आते हैं डिवाइस की व्यू के तरफ अपने दो यार तो यार मुझे यह मिल गया था 34,000 में फ्लिपकार्ट के सेल पे इसकी MRP 38,000 है तो अब हम भी अमीर यूट्यूबर बन चुके हैं तो जैसा आप बड़ी देख सकते हो काफी स्लीक डिजाइन है और यार इतनी लाइट मैंने आज तक नहीं देखी बहुत ल लाइश, OnePlus का लोगो और नीचे OnePlus लिखा हुआ है तो यार the metallic look is awesome, glassy metallic look है इस पे जो बहुत अच्छा लगता है और ये color ही मुझे अच्छा लगा, मुझे बहुत पापड़ बेलने लग पड़े, मुझे समझ नहीं आ रहा था क्या लूँ लेकिन मुझे यही color अच्छा लग है नहीं, तो यार यहां security guide, plastic disposal guide, user manual और stickers, यह stickers तो हर जगा जाने वाले भाई, काफी अच्छे stickers है बस है, user guide और finally, OnePlus के तरफ से एक छोटा सा letter, जो मैंने पहले खोल लिया था, excitement, तो यार, imitation letter में आप देख सकते हूं, मैंने पढ़ने वाला, मुझे बुलाया है इस ते, यह है इसका, अंदर के सारा content मैंने आपको दिखा दिया है, तो अब, move on करते हैं, मेरे favorite चीज, यानी charger में, तो यार, wrap charger इसकी one of the best चीजें में से एक है, यार आप देख सकते हो, 30 watt का wrap charger है, और यार, बैटरी इतनी बढ़ियां है, मतलब, 3,800 mAh है, लेकिन काफी अच्छा backup देती है, प्लस चार्जिंग बहुत जल्दी हो जाता है, extremely fast, तो यार, अब device पर आ जाते है, device, आप देख सकते हो, काफी अच्छा interface है, बहुत मजा आता है देखने में, सेटिंग्स में जाके देखते हैं, तो यार, about the phone देख लेते हैं, प्रोसेसर जैसा आप जानते हो, snapdragon 855+, storage, 8GB RAM, काफी अच्छा है, camera, triple camera है, बैटरी आप देख सकते हो, काफी अच्छा है, मुझे बैटरी बहुत अच्छा लगा है इसका, तो यार, यह out of the box Android 10 है, जो इसका बहुत अच्छा फीचर है, पर Android 10 पर अभी hands-on होने पर बहुत समय लगेगा, बहुत सारी चीज़े अल तो यार, अब आजाते है, screen पे screen, इसकी मखन है, यार, AMOLED, with refresh rate of 90 Hz, तो यार, तुम सोच लो, PUBG तो उड़ेगी, कोई lag नहीं होने वाला, इसकी one of the best features, वीडियो इन एंसर है, अगर आप stream देखते हो, YouTube, या फिर कोई भी, apps जैसे, Netflix, Prime Video, उस पे वो वीडियो enhance करके दिखाती है, तो यार, सही में, वीडियो बहुत अच्छा रहता है, तो वो इसका plus point है, तो यार, move करते हैं, अब इसके दूसरे plus point पे, तो यार, मुझे इसका सबसे अच्छा point ये लगा, कि आप apps को अपने मर्जी से edit कर सकते हो, आप उसकी logo भी अपने तरफ से डाल सकते हो, और name भी, तो अगर आपके पास कोई और app है, तो उसको आप name change करके दख सकते हो, बहुत लोगों को ये अच्छा लगेगा, useful होता है कभी-कभी, समझ जाओ यार, तो यार, अब move on करते camera पे, camera मैं उतना दिखाने पाऊंगा, क्योंकि अभी ये फीचर है OnePlus का, वो है game mode, तो यार, बहुत अच्छी-अच्छी mode है, और इसमें fanatic mode है, जी हा, real fanatic, वही team, fanatic mode आता है, जो enhance कर देता आपकी gaming को, तो यार, gaming बहुत अच्छी मखन होगी इस पे, screen बहुत बढ़ा, यार, सही में, मेरी control सिधर-उदर होगे इसके वज़े, तो कमेंट कर देना, आपको किस फीचर पर वीडियो चाहिए, वो अगली बार आ जाएगी, तो I hope you liked it,